रामपूर शक्ति भवन के पास रहने वाली पांच साल की मासूम बालिका के लापता होने से छेतर में हरकम मचा हुआ है। बच्ची को तलाशने के बाद उसके परिजनों ने गोरकपूर थाने पहुँचकर शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने अपहरण का मामला दर्ज किया है। इधर लापता बच्ची की खोजबीन के लिए पुलिस अधिकारियों के मार्ग दर्शन में अलग-अलग पुलिस टीमें सर्चिंग अभ्यान चला रही हैं लेकिन अब तक बच्ची का कोई सुराग नहीं मिल सका है। रामपूर शक्ति भवन के समीप रहने वाली पांच वर्श की एक मासूम बालिका रविवार की दो पहर दो बज़े से तीन बज़े के बीच घर के सामने से लापता हो गई। बच्ची के दिखाई ना पढ़ने के बाद पहले तो परिजन आसपास उसकी तलाश करते रहे। लेकिन जब उसका कुछ पता नहीं चला तो माता पिता ने गोरकपूर थाने में उसकी गुमशुद्गी की शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने इस मामले में अभारन का मामला दर्ज किया है। पुलिस की अलग-अलग टीमेल लापता बच्ची की तलाश कर रहे हैं। सुमवार को एडिशनल स्पी गोपाल खांडेल, सीएसपी आलोक शर्मा, थाना प्रभारी अर्चना नागर, सीएसपी प्रियंका शुकला सहित क्राईम ब्रांच की टीम बालिका के घर पहुचे जहां पुलिस अधिकारियों ने परिजनों से बाच्चीत की। मासूम बच्ची के माता पिता ने शंका जाहिर की है, कोई अग्यात व्यक्ती बहला फुसला कर ले गया है। पुलिस बच्ची की खोजबीन के लिए हरिस्तर पर प्रियास कर रही है। आसपास के CCTV कैमरे को भी खंगाला जा रहा है ताकि कोई सुराग हाथ लग सके। पुलिस समंद में आसपास के लोगों से पूछताच भी कर रही है। इसके अलावा बस स्टेंड, रेलवे स्टेशन और बाइपास पर भी बच्ची की खोजबीन और पतासाजी के लिए पुलिस टीमों को एक्टिव किया गया है।